नमस्कार, हिमाचल प्रदेश आज की बड़ी खबरों में आप सभी का स्वागत है। खबरें आप सभी के साथ विस्तार पूर्वक हम साझा करेंगे। उससे पहले आप सभी से एक निवेदन है, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके हिमाचल प्रदेश की हर ताज़ा खबर पाने के लिए अभी सब्सक्राइब जरूर कर दें। हिमाचल प्रदेश में सर्वप्रथम कोरोना के मामलों पर बड़ी अपडेट आपको देना चाहेंगे। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो अब लगातार जो है वो कोरोना के मामलों में गिरावट देखने को मिल रही है। शुक्रवार की बात करें तो कुल दो सौ पचासी मामले दर्ज किए गए और वहीं एक व्यक्ति की मृत्यु हुई। इसी के साथ एक्टिव केसेस घटकर अब दो हज़ार के करीब पहुंच चुके हैं, जो कि एक राहत भरी खबर है। वहीं स्कूलों की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में आठवीं, बारहवीं और दसवीं और साथ में एसओएस की जो टर्म टू की परीक्षाएं हैं वो उनतीस मार्च से जो है वो यहाँ पर प्रस्तावित की गई हैं और इसके लिए बाकायदा प्रस्तावित डेट शीट जो है वो बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड भी कर दी गई है। इसी के साथ ये सभी परीक्षाएं जो है वो 20 अप्रैल तक आयोजित करवाई जाएंगी। वहीं हिमाचल प्रदेश में अब हिजाब का मामला जो है वो पहुंच चुका है स्कूल में। आपको बताते चलें कि ऊना जिला के एक सरकारी स्कूल में एक छात्रा हिजाब पहनकर आई और जब उसे हिजाब पहनकर ना आने को कहा गया तो उसने कहा कि स्कूल छोड़ दूंगी परंतु हिजाब पहनना नहीं छोड़ूंगी। अब इस मामले पर जो है वो क्या कुछ हिमाचल प्रदेश में रहता है उस पर आगामी जो भी होगा उसकी अपडेट भी हम आपको जो है जरूर देंगे और आपका क्या कहना है इस पर अपने हमें कमेंट बॉक्स में राय जरूर बताइएगा। वहीं हिमाचल प्रदेश के सीएम मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर कल जो है वो एम्स में भर्ती हो गए। आपको बता दें चलें कि ये एक रूटीन चेकअप था। इससे पहले वो आई आईजीएमसी शिमला में भी भर्ती हुए और इसके बाद जो है वो दिल्ली रवाना हो गए और वहाँ पर जो है वो भर्ती हो गए, जो कि चिंता का विषय बताया जा रहा था, परंतु जल्दी उनके प्रवक्ता ने जो है वो ये कहा कि ये जो है एक रूटीन चेकअप है और उनका स्वास्थ्य ठीक है, किसी तरह की जो है डरने की यहाँ पर आवश्यकता नहीं है। और वहीं हिमाचल प्रदेश में एक सौ दो और एक सौ आठ कर्मचारियों के लिए बड़ी यहाँ पर खुशखबरी ये है कि अब जो एनएचएम है उन्होंने यहाँ पर उनकी मांगों को मान लिया और उन्होंने कहा है कि दो महीने के अंदर जो है वो सभी तरह के जो भी पुराने यहाँ पर कर्मचारी थे एक सौ दो और एक सौ आठ के, उनको उनको जो है वो बहाल कर लिया जाएगा और उनको जो है वो नौकरी दे दी जाएगी। ये बड़ी यहाँ पर खबर हिमाचल प्रदेश में रही है। आउटसोर्स पर आपको बताते चले कि आउटसोर्स का जो मुद्दा है वो आगामी जो बजट सत्र भी आने वाला है उसमें रखा जाएगा। उनके लिए क्या कुछ नीति संबंधित जो भी यहाँ पे तैयार किया गया है वो सब कुछ जो है वो बजट सत्र में रखा जाएगा, क्योंकि बाईस फरवरी को यहाँ पर विधायक दल की जो है वो बैठक मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बुलाई है और उसमें जो है वो बहुत सारे अहम मुद्दों पर चर्चा होगी कि क्या कुछ यहाँ पर बजट सत्र में रहने वाला है। उससे पहले हिमाचल प्रदेश में जो है इस तरह के बड़े मुद्दे यहाँ पर जो है अब वो गर्मा गए हैं। जेबीटी की बात करें तो जेबीटी यहाँ पर विधि विभाग ने कहा है कि सरकार जो है वो भर्ती शुरू कर सकती है। हालांकि यहाँ पर जो है हाईकोर्ट में जो यहाँ पे पुनर्विचार याचिका थी उस पर अभी तक सुनवाई होनी है, परंतु यहाँ पर विधि विभाग ने अपनी ओर से कहा है कि सरकार जो है जो यहाँ पर दो हज़ार उन्नीस में कमीशन हुआ था उसका रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर कर सकती है और उसके बाद जो है आगामी जो भी अभी भर्ती है वो जेबीटी के जो यहाँ पर प्रशिक्षकों हैं उनके लिए शुरू कर सकती है। कुछ इस तरह के महत्वपूर्ण जो है यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में निर्णय रहे हैं। उम्मीद करता हूँ ये खबरें आपको अच्छी लगी होगी। तो ऐसी खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जय साथ में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।